हेलो एवरीवन, जैसा कि प्रीवियस वीडियो में हमने स्टेप अप Transformer के बारे में आपको बताया था। Transformer के बारे में तो ज़्यादातर लोग जानते हैं, लेकिन Transformer के भी बहुत सारे टाइप होते हैं, जिनमें आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में स्टेप अप Transformer के बारे में बताया था एंड इस वीडियो में मैं आपको Step Down Transformer के बारे में बताऊंगी, जिसका यूज़ आज के टाइम में बहुत ज़्यादा मात्रा में किया जाता है, चाहे वह छोटा डिवाइस हो या इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक का कोई बड़ा डिवाइस, वो हर जगह में यूज़ किया जाता है और इसका यूज़ इंडस्ट्रीज़ में भी होता है। तो चलिए जानते हैं कि Step Down Transformer क्या होता है और ये कैसे वर्क करता है। Step Down Transformer एक ऐसा Transformer है जो कि वोल्टेज को डिक्रीज़ करने का काम करता है। Transformer जो कि एक स्टैटिक डिवाइस कहलाता है, यानी कि यह डिवाइस जो बिना हिले काम करता है, उसमें भी Transformer का भी यही हाल है जो कि बिना आवाज़ किए और मूव किए बिना काम करता है। स्टेप डाउन के नाम से ही हमें पता चल जाता है कि यह Transformer वोल्टेज को डिक्रीज़ करने का काम करता है, क्योंकि इसके नाम के आगे ही लिखा होता है स्टेप डाउन, और डाउन का मीनिंग होता है नीचे या कम करना एटसेट्रा। इसके काम के बारे में तो आपको पता चल ही गया होगा कि यह वोल्टेज को डिक्रीज़ करने का काम करता है और इसका यूज़ भी ऐसे डिवाइस में किया जाता है जहाँ वोल्टेज कम चाहिए होता है, जबकि बाहर से वोल्टेज की मात्रा अधिक आती है तब इसको लगाया जाता है उस डिवाइस में जहाँ वोल्टेज चाहिए होता है कम। लेकिन यह Transformer जो सिर्फ एसी करंट पर ही वर्क करता है, अगर हम बात करें डीसी करंट की तो यह Transformer डीसी करंट पर काम नहीं करता। वैसे देखा जाए तो इसकी यही सबसे बड़ी खासियत है जो कि वोल्टेज को कम करके देता है, तभी तो इसका यूज़ आज के टाइम में चार्जरों में काफ़ी अधिक मात्रा में किया जाता है और किया जा रहा है। Step Down Transformer एक सिंपल Transformer जैसा ही वर्क करता है, लेकिन बिल्कुल अलग भी नहीं। Step Down Transformer को दिया जाता है करंट, तब उस सबसे पहले प्राइमरी वाइंडिंग में करंट जाता है, जिससे प्राइमरी वाइंडिंग में करंट के प्रवाहित होने से उसी वाइंडिंग में मैग्नेटिक क्षेत्र में मैग्नेटिक क्षेत्र बन जाता है, उसी का प्रभाव पड़ता है उसके नीचे लगे हुए कोर पर, जिससे कोर पर भी मैग्नेटिक फ्लक्स जमा होने लगता है। कोर पर मैग्नेटिक फ्लक्स से जमा होने पर मैग्नेटिक फ्लक्स एक एक जगह से दूसरी जगह पर घूमने लगता है, जिससे जब दूसरी वाइंडिंग में करंट होने लगता है उत्पन्न और वही करंट जब बाहर निकलता है, लेकिन सेकेंडरी वाइंडिंग में तार की टर्न कम होने से करंट हमें कम मिलता है। करंट पहली वाइंडिंग में अधिक ही ज़्यादा होता है, लेकिन दूसरी तरफ करंट हमें कम मिलता है। इसका सबसे बड़ा रीज़न होता है दूसरी वाइंडिंग में तांबे का तांबे की तार को कम मात्रा में लपेटा जाना। यही डिफरेंस होता है Step Down Transformer में और सिंपल Transformer में। तो इसमें Step Down Transformer में प्राइमरी वाइंडिंग में तांबे की तार को अधिक लपेटा जाता है, जबकि सेकेंडरी वाइंडिंग में कम, जिसकी वजह से करंट सेकेंडरी वाइंडिंग में यानी कि बाहर हमें करंट कम मिलता है। Step Down Transformer की कोर की आवश्यकता होती है जो बनता है एल्यूमिनियम या लोहे की पतली सी शीट से, जिसे आपस में कनेक्ट किया जाता है, वही बन जाता है कोर। फिर इसके बाद उसी कोर को ऊपर लगाई जाती है वाइंडिंग। वाइंडिंग बनती है तांबे की तार से। तांबे की तार को एक जगह से अधिक मात्रा में लपेटना, उसे ही वाइंडिंग या कॉइल कहते हैं। वाइंडिंग को दोनों तरफ आमने सामने लगाया जाता है।
लेकिन प्राइमरी वाइंडिंग में तांबे की तार को जितना लपेटा जाता है, उससे आधा कम सेकेंडरी वाइंडिंग में तार को लपेटा जाता है, तभी तो वोल्टेज हमें कम मिलता है। कोर के ऊपर वाइंडिंग लगाने से पहले विद्युत रोधी कागज़ लगाया जाता है ताकि वाइंडिंग कोर से टच ना हो। इसी वाइंडिंग के ऊपर भी इसी विद्युत रोधी कागज़ को लगाया जाता है, जिससे मेटल की कोई भी चीज़ उस वाइंडिंग से ना मिले। Step Down Transformer का यूज़ आज के टाइम में काफ़ी डिवाइस में किया जाता है, जैसे कि चार्जरों में, टेलीविज़न्स में, इन्वर्टरों में और भी बहुत सारे डिवाइसेस में। इन सभी के बारे में हम आपको आगे बताएंगे स्टेप बाय स्टेप। चार्जरों और इन्वर्टर में, इन दोनों डिवाइस में Step Down Transformer का यूज़ किया जाता है वोल्टेज को कम करने के लिए, ताकि बैटरी चार्ज हो सके, क्योंकि बैटरी कम वोल्टेज पर ही चार्ज होती है, इसीलिए जबकि बाहर से करंट 240 वोल्ट आता है। गलियों में अगर पॉइंट अगर पावर पॉइंट की बात करें तो वहाँ से करंट करंट का वोल्टेज बहुत अधिक मात्रा में यहाँ तक भेजा जाता है, जबकि हमें 240 वोल्ट चाहिए होता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को चलाने के लिए। तब भी इसी Step Down Transformer को गलियों में लगाया जाता है वोल्टेज को कम करके घरों को कम मात्रा में करंट देने के लिए। ये सारे डिवाइस जो चलते हैं कम वोल्टेज पर, जबकि हमारे घरों में 240 वॉट एसी पावर की सप्लाई होती है, तब इन्हीं डिवाइस में में इसी Step Down Transformer का यूज़ किया जाता है, जहां यही Transformer जो कि वोल्टेज को कम करने के लिए लगाया जाता है। Step Down Transformer की कॉस्ट देखा जाए तो तकरीबन हंड्रेड रुपये से स्टार्टिंग होती है और अधिक से अधिक कीमत वाले Step Down Transformer में आपको कुछ डिफरेंस देखने को मिल सकता है। तो वह है Transformer कितने वोल्टेज और एम्पियर देता है हमको। अब यही उस पर डिपेंड करता है कि आप कितने वोल्टेज पर आ, कितने वोल्टेज और एम्पियर्स वाला Step Down Transformer परचेस करते हैं। तो अब इसके कुछ एडवांटेज जान लेते हैं। Step Down Transformer जो कि वोल्टेज को कम करने का काम करता है। Step Down Transformer कम कीमत में भी अवेलेबल होता है। स्टेप डाउन अल्टरनेटिव करंट पर भी काम करता है। इसके कुछ डिसएडवांटेज भी है। कुछ मात्रा में विद्युत व्यर्थ चला जाता है इस Step Down Transformer से। Step Down Transformer जो कि डीसी करंट पर काम नहीं करता। सो फ्रेंड, ये थी detail information step down transformer की। I hope आपको वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगी होंगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर हिट करें, ताकि जब भी मैं ऐसी वीडियोस अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।